नमस्ते students, computer science with Sanjay की क्लास में आप सभी का स्वागत है। वेल, Problem Solving क्या है और प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए क्या बेसिक स्टेप्स हमको फॉलो करने होते हैं, इसे समझने के बाद अब जो हम पॉइंट डिस्कस करने जा रहे हैं that is algorithm. तो इसे डिटेल में अब हम समझते हैं algorithm क्या है, क्यों इसकी जरूरत पड़ती है और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, कौन-कौन सी बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए algorithm बनाने के लिए। एक एक करके सारे पॉइंट्स को हम डिस्कस करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करके उन्हें भी बोलिए चैनल सब्सक्राइब कर ले, सो that computer science के किसी भी टॉपिक को आप मिस ना करें और बेस्ट से बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन हम आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। तो चलिए फिर सेशन स्टार्ट करते हैं। वेल, यदि आपने इसका प्रीवियस सेशन नहीं देखा है जिसमें हमने Problem Solving क्या है और Problem Solving साइकिल को डिस्कस किया था, तो उसका लिंक इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या ऊपर आई बटन पे भी लिंक डिस्प्ले हो रहा होगा। Now the question is what do you mean by this algorithm. तो जैसे इसके प्रीवियस सेशन में हमने डिस्कस किया था कि जब आप किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने जाते हैं तो उस प्रॉब्लम के सॉल्व करने का जो साइकिल होता है उसमें चार स्टेप्स होते हैं। उसमें पहला तो ये रहता है कि भाई आप सबसे पहले तो जो भी प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को आप क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं। आफ्टर एनालाइजिंग that problem आप उसके सॉल्यूशन के लिए algorithm रेडी करते हैं। Now the question is that कि what do you mean by this algorithm, what is the need of this. So अब यहाँ पर एक बात और यह है कि algorithm बनाने के बाद में फिर आप क्या करते हैं, कोडिंग या टेस्टिंग एंड डिबगिंग करते हैं। सो algorithm का अगर आप डेफिनेशन देखो जो मैंने यहाँ पे आपके साथ शेयर किया हुआ है आपकी स्क्रीन पे, it is saying that precise, finite and sequential set of steps written to solve a problem and get the desired output. मतलब algorithm का मतलब इन शॉर्ट आप ये बोल सकते हैं कि जो आप सेट ऑफ स्टेप्स लिखते हैं, ये जो सेट ऑफ स्टेप्स होता है आप किसके लिए लिखते हैं, किसी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए, right. So that is actually called what your algorithm. अब ये जो algorithm होता है इसमें और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जो आप कोडिंग करते हैं दोनों में सिर्फ यही एक डिफरेंस है कि algorithm जो होता है ना वो आप अपनी नेचुरल लैंग्वेज में या किसी भी लैंग्वेज में अपने तरीके से बना सकते हैं, जबकि कोडिंग जब आप करते हो तो वहां पे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का इस्तेमाल करना होता है। Algorithm जो होता है ना it is actually understood by humans, और जो कोडिंग होती है ना it is understood by your machine. तो कोडिंग करने वाले कौन है, हम हैं। प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने वाले कौन है, हम हैं। तो जब आप प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने जाते हैं तो कोडिंग करने से पहले ये बहुत ज्यादा जरूरी होता है कि उसका जो बेसिक एक स्केलेटन है किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का, वो स्ट्रक्चर क्या होगा, उसमें कौन-कौन से स्टेप्स होंगे, वो एक सिंपल लैंग्वेज में आप रेडी करते हैं और उसकी बेसिस पे फिर आप क्या करते हैं, कोडिंग करने का कार्य करते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंस होता है आपका algorithm का। अब जब आप algorithm की बात किए तो उसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि उसमें जो भी आप सेट ऑफ स्टेप्स लिख रहे हैं वो एक सीक्वेंस में होने चाहिए, निश्चित होने चाहिए और वो बिल्कुल सही होने चाहिए। अगर किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, जैसे मैं एक उदाहरण से इस चीज को समझाने की कोशिश करता हूं। अब मान लीजिए मैंने बोला कि भाई मुझे एक कप चाय बनाना है, अब चाय बनाना एक टास्क है, इसको सॉल्व करने का तरीका आप मुझे बताइए, या इस चाय बनाने का सॉल्यूशन क्या है, कौन सी इसकी विधि है जिसको फॉलो करके आप चाय बना सकते हैं। तो अगर मैं किसी को समझाऊँगा तो ऐसा तो नहीं बोल सकता कि भैया पहले आप गैस ऑन कर लीजिए और उसके बाद आप क्या कर दीजिए, गैस को ऑफ कर दीजिए और उसके बाद में उसके ऊपर में कोई आप क्या कर दीजिए, बर्तन को चढ़ा दीजिए। तो अगर मैं ऐसे स्टेप्स अगर किसी को बताऊँगा तो इसका मतलब तो वो पूरा algorithm ही फेल हो गया, ना कभी चाय बनेगी, चाय का उल्टा काम हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ, इसीलिए हमने ये कहा कि जब आप algorithm रेडी कर रहे हो तो वो एक सीक्वेंस में होने चाहिए, निश्चित होने चाहिए और वो बिल्कुल एक्यूरेट होने चाहिए, तभी वो एक सही algorithm कहलाता है। तो अब algorithm की जैसे मैंने आपसे बात की कि इसको हम बोलते हैं सेट ऑफ स्टेप्स, तो मैं यहाँ पे फिर से इसी उदाहरण को लेता हूँ कि भाई अगर आपको चाय बनानी है तो चाय बनाने का जो सॉल्यूशन है, उसका जो प्रोसेस है वो क्या होगा। तो हमने एक, एक सरासरी मैं आपको बता दूँ कि जैसे आपने गैस ऑन किया, आपने बोला कि भैया उसके ऊपर में आप एक जो है पैन चढ़ा दो, पैन चढ़ाने के बाद उसमें थोड़ा सा वाटर डाल के इसको हल्का सा बॉईल कर लेना। अब विधियाँ अलग-अलग हो सकती हैं, मॉरल ऑफ द स्टोरी हम algorithm को यहाँ पे समझे। अब इसके बाद आपने इसमें कोई you know tea leaf डाल दी, शुगर डाल दिया, उसके बाद फिर से आपने इसको बॉईल किया। अब पर्टिकुलर कलर आने के बाद में इसमें आपने मिल्क डाला एंड सो ऑन। ये पूरे प्रोसेस को करने के बाद जो भी फर्दर स्टेप्स हैं आपने फाइनली गैस को क्या कर दिया, ऑफ कर दिया। अब ये जो स्टेप्स हैं ये आपने लिखे इंग्लिश में, अब ये कौन समझेगा, मैं समझूँगा या जिसको आप देंगे ह्यूमन समझेगा। उसने देखा कि हाँ भैया गैस ऑन करना है, बर्तन चढ़ाना है, पानी डालना है, ऐसा करके ये पूरे प्रोसेस को फॉलो करेगा। फाइनली आपका टास्क क्या हो जाएगा, अचीव हो जाएगा। अब यही काम अगर मुझे करवाना है किससे, अपने कंप्यूटर से, तो अब कंप्यूटर से करवाना है मतलब मैं इस ये जो सेट ऑफ स्टेप्स मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, जिसे कि हम कह सकते हैं कि ये क्या है, एक algorithm है। इसकी बेसिस पे अब मैं क्या करूँगा, कंप्यूटर के लिए प्रोग्राम तैयार करूँगा और इस प्रोग्राम को तैयार करने के लिए मुझे जरूरत पड़ेगी किसकी, कोडिंग की। और कोडिंग के लिए आप क्या यूज करेंगे, लैंग्वेज का इस्तेमाल करेंगे। तो ये बात होती है कि algorithm क्या होता है। वापस से इसकी डेफिनेशन पे आ जाते हैं। ये तो इसकी परिभाषा आपको मैंने समझा दी, algorithm क्या है, उसका महत्व क्या है। अब जब आप algorithm बनाते हैं तो इसमें 100% उसकी एक शुरुआत होगी, आप स्टार्ट करते हो और कहीं ना कहीं वो प्रोग्राम या algorithm सॉरी क्या होता है, एंड भी होगा। अगर वो एंड नहीं होगा तो फिर इसका मतलब सॉल्यूशन आ ही नहीं सकता। और इसी तरह से ये आपको एक डिजायर्ड रिजल्ट प्रोवाइड करता है, एक सॉल्यूशन किसी भी प्रॉब्लम का इस तरीके से देता है कि आप एग्जैक्टली अपना जो रिजल्ट चाहते हैं वो आपको मिल सके, साथ ही साथ वो एक निर्धारित समय पर, सही समय पर और मिनिमम रिसोर्सेस के साथ आपको उस समस्या का समाधान करके दे सके।
अब निर्धारित समय मतलब फिक्स टाइम होना चाहिए, फाइनाइट अमाउंट ऑफ टाइम होना चाहिए, plus less amount of memory resources. ये बात फिर से कहां लागू हो जाती है? हमारे कंप्यूटर के प्रोग्राम पे। तो ये एक बात होती है हमारे algorithm की कि algorithm क्या होता है। उदाहरण से मैंने समझाया। सवाल ये पैदा होता है कि algorithm की जरूरत क्या है, तो वो भी मैंने आपको बताया कि भाई जो भी कोडर है उस कोडर को एक पूरा विजुअल मिल जाता है, एक पूरा स्ट्रक्चर मिल जाता है, कि एक ब्लूप्रिंट मिल जाता है जिसकी बेसिस पे वो आसानी से उस algorithm को फॉलो करके क्या कर सकता है, कोडिंग कर सकता है। तो उसके प्रोग्राम डेवलपमेंट की जो कॉम्प्लेक्स प्रक्रिया है वो काफी क्या हो जाती है, आसान हो जाती है। That's why हम यहाँ पे बोलते हैं विजुअलाइज the instruction. ये जो पहला पॉइंट यहाँ पे आपने लिखा हुआ है। दूसरा यहाँ पे हमने बोला है कि ये प्रोग्राम की जो रिलायबिलिटी है, प्रोग्राम की जो एक्यूरेसी है, प्रोग्राम की जो एफिशिएंसी है किसी सॉल्यूशन को ऑब्टेन करने को, उसको भी बहुत ज्यादा क्या कर देता है, इंक्रीज कर देता है, क्योंकि algorithm में ऑलरेडी आपने चीजों को फाइनाइट और प्रिसाइज तरीके से क्या होता है, लिखा हुआ होता है। अब एक algorithm का एग्जांपल देता हूं और उसका कोडिंग को लगा के आपको मैं बताता हूं कि ये जितने भी पॉइंट्स लिखे हैं ये किस तरह से काम करते हैं। अब एग्जाम्पल लेते हैं, ये इसमें दो पर्पज है, algorithm कैसे लिखा जाता है वो भी आप समझ लेंगे, प्लस उसकी बेसिस पे प्रोग्राम कैसे बन रहा है उसमें क्या फायदे हमें मिलते हैं वो भी आपको समझ में आ जाए। Find largest among three numbers, ठीक है, तीन नंबर्स में से सबसे बड़ा नंबर प्रोग्राम बनाने का algorithm और प्रोग्राम दोनों हमको देखना है। अब तीन नंबर बनाना है तो algorithm बनाने के बहुत सारे अलग-अलग तरीके हो सकते हैं, भाषाएं अलग हो सकती हैं, लेकिन मकसद ये है ये एक सीक्वेंस में सही स्टेप्स आपको लिखना आना चाहिए। मैं जो बता रहा हूं जरूरी नहीं कि वो पूरा ही सही हो, ये सही है, लेकिन इसके जैसे कई और algorithm बनाए जा सकते हैं, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। मॉरल ऑफ द स्टोरी को समझने की कोशिश करिए। अब यहां पर कई लोग स्टेप वन लिखते हैं, बट मैं इसको एस वन लिख रहा हूं, आप इसको स्टेप वन समझ लीजिएगा। मैंने बोला कि भाई तीन नंबर आपको चाहिए, तो आप सबसे पहले डिक्लेयर करो थ्री नंबर्स, या जिन्हें स्टोर करने के लिए आप ले लो एबीसी। अब यहाँ पे नंबर में कंफ्यूजन है तो आप इसको वेरिएबल लिख लो, सो that आपको क्लियर हो जाएगा कि भाई तीन वेरिएबल हमने लिए जिसमें तीन नंबर हमको डालना है। दूसरा हमने बोला कि भाई इन तीनों में आप नंबर्स को क्या कर दो, तीन नंबर्स को इनपुट कर दो, एक्सेप्ट थ्री नंबर्स इन एबीसी। यहां तक हमारा कार्य हो गया। अब तीसरे स्टेप में बात आती है कि भैया जो तीन नंबर आपने डाले एबीसी में, तो ए सबसे बड़ा कब होगा, when it is greater than B and greater than C. तो हमने यहाँ पे बोला कि अब आप क्या करो, या तो आप यहाँ पे इफ लिख लो या कंपेयर कर लो, आपको जैसा उचित लगे। अब मैंने बोला कि भाई अब आप कंपेयर करो कि क्या मेरा ए बड़ा है बी से। अगर ये बड़ा है, मान लीजिए compare A Is greater than B then, ठीक है। तो अगर ये कंडीशन सही हो गई तो आपका यहाँ पर स्टेप जो है 3.1 आ जाएगा, मतलब इसके अंदर का पार्ट आ गया। हमने बोला कि यदि ये कंडीशन सही हो जा रही है तो आप एक काम करो, फिर से कंपेयर करो। क्या कंपेयर करो कि क्या मेरा ए बड़ा है सी से, अगर ये सही है तो फिर यहाँ पे then कर दो और बोलो स्टेप नंबर 3.1.1 जो इसके अंदर आ रहा है। हमने बोला कि आपने क्या कर दिया, यहाँ पे डिस्प्ले कर दिया। क्या डिस्प्ले कर दिया, ए इज लार्जेस्ट को। ठीक है भाई, ये मेरा पहला पार्ट हो गया। लेकिन मान लो ए बड़ा नहीं है, तो चूंकि ए बी से बड़ा, लेकिन सी जो है अब वो ए से बड़ा हो जाएगा। तो अब हमने यहां पर बोला कि अगर ऐसा नहीं होता है तो आपने बोला एल्स, आप डिस्प्ले कर दो कि भैया मेरा जो सी है इट इज एक्चुअली लार्जेस्ट. ठीक है, यहां तक बात समझ में आ गई, तो मैं इसे कंप्लीट कर लेता हूं। अब अगर ये सिचुएशन नहीं आती, ये आपका स्टेप हो गया 3.1.2 और ये हो गया स्टेप 3.1.3। ये एल्स पार्ट हमने इसके लिए लिया, इसलिए यहां तक आया। अब यहां पर आ गया S point three, step number 3.2 जो कि रिलेटेड है कंपेयर से, कि मान लो ए बड़ा नहीं है बी से, तो हमने बोला कि एल्स, आपने बोला कि बी जो है क्या वो बड़ा है हमारे सी से। अगर ये कंडीशन होती है तो फिर स्टेप नंबर 3.2.1 करो और आप यहाँ पे डिस्प्ले कर दो हमारे बी को। अब मैं समय बचाने के लिए इसको नहीं लिख रहा हूं, डी बी इज लार्जेस्ट, बस आप समझ लीजिए। एंड इसके बाद मान लीजिए अगर ये सिचुएशन भी गलत हो जाती है तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर फिर से एल्स लगा दीजिए और आपने बोला कि भाई आप डिस्प्ले कर दो किसको, आपके यहाँ पर ये एल्स if आप कह सकते हैं इसको, तो और या फिर केवल एल्स लगाइए, यहाँ पर इसके अंदर जाइए, इसको थोड़ा मैं गलत कर दिया, मैं जल्दी से इसको करेक्ट कर लेता हूं। सो now you see ये पूरा मेरा algorithm रेडी हो गया। एक्चुअली मैंने एल्स के साथ लिख दिया था, बट एल्स के अंदर जाके फिर हम कंपेयर कर रहे हैं, तो ये एक हमारा algorithm रेडी हो गया। अब मैंने क्या किया, algorithm बनाया पूरा सोच समझ के कि भाई ये सॉल्यूशन है, जितना मुझे सीक्वेंस सब कुछ सोचना समझना था वो पूरी ताकत मैंने algorithm में लगा दी। अब, अब मैंने क्या किया, इसको सीधे पकड़ा दिया कि इसको मेरे कोडर को या प्रोग्रामर को। अब वो क्या करेगा, अब प्रोग्रामर को दिया मतलब वो भी ह्यूमन है ना, तो वो इसे पूरा समझेगा। अब इसे वो कंप्यूटर की भाषा में क्या कर देगा, कन्वर्ट कर देगा। अब मान लो अगर आप प्रोग्राम बना रहे हो किसका, Python का, तो मैंने बोला भैया ए इक्वल टू इंट लगाओ और आपने इनपुट कर दिया। अब मैं इसका भी कोड जल्दी से लिख देता हूं यहाँ पर। अब मान लीजिए आपने तीनों वेरिएबल के लिए कोडिंग कर दिया, इनपुट कर दिया। अब इसके बाद आप यहाँ पे लगाओगे इफ, आपने बोला कि यदि मेरा ए बड़ा है बी से, अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई, इसके अंदर जाके फिर मैंने बोला कि क्या मेरा ए बड़ा है सी से, अगर ये हो गया तो आपने यहाँ पे क्या कर दिया, प्रिंट कर दिया ए को। अगर ये मान लो कंडीशन फॉल्स हो गई तो आपने बोला एल्स, एल्स में जाके आपने प्रिंट कर दिया किसको, हमारे सी को। अब मान लो यहाँ पर ये कंडीशन फॉल्स हो गई तो आपने यहाँ पर इसका एल्स लगाया और वापस से इफ में जाके बी से आपने कंपेयर किया सी को, जो हमने यहाँ पे algorithm लिखा हुआ है। अब इसकी बेसिस पे आपने यहाँ पे प्रिंट कर दिया बी को।
और इसी तरह से अगर ये फॉल्स हो गया तो एल्स लगा के आपने प्रिंट कर दिया सी को। मेरी राइटिंग को के लिए मैं क्षमा चाहूँगा, थोड़ी राइटिंग खराब है, बट अब आप ये समझो ये algorithm तैयार किया और उसकी बेसिस पे आपने कोडिंग कर ली, तो ये पूरा मकसद आपका क्लियर कि algorithm क्या है। एक विजुअलाइजेशन मिला प्रोग्रामर को, आसानी से वो कॉम्प्लेक्सिटी जो थी सोचने समझने की वो पूरी खत्म हो गई और सही तरीके से आप प्रोग्राम का निर्माण कर पा रहे हैं। तो यही रीजन है कि जब आप वाई algorithm की बात करते हैं तो ये चारों पॉइंट्स यहाँ पे आ जाते हैं। Easy way to describe the problem, ज्यादा डिटेल पे जाने की जरूरत नहीं है कोडर को, और algorithm प्रोग्रामर को पूरे फ्लो ऑफ प्रोग्राम को समझाने में भी you know help करता है। तो ये तो बात हुई मेरे algorithm क्या है, ये algorithm कैसे बनाना था और उसके बाद प्रोग्राम कैसे बनाना था। अब हम बात करेंगे कि एक अच्छे algorithm की क्या-क्या characterstrics होनी चाहिए। तो पहली बात कि ये पूरे प्रिसाइज स्टेप्स होने चाहिए, मतलब जो भी स्टेप्स आप लिखें वो बिल्कुल सही होने चाहिए। दूसरा, जितने भी स्टेप्स हैं हर एक स्टेप क्या होना चाहिए, यूनिक होना चाहिए। यूनिक का मतलब ये है, अगर मैं यहाँ पर लिख जो compare A is greater than display A कर दिया, चलो ठीक है। अब यहाँ पर भी मैं बी कर दूँ और यहाँ पर वापस से बी कर दूँ तो कोई सेंस नहीं बनेगा। आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं कि यहाँ पर सी तो दो जगह रिपीट हुआ, लेकिन दोनों सिचुएशन कंडीशन की बेसिस पे एग्जीक्यूट हो रही है और दोनों एक ही चीज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पर कोई डिफरेंसेस नहीं आ रहे। लेकिन अगर आप यहाँ पर ए ए दो वेरिएबल ले लोगे तो फिर क्या हो गया, वो रिपीटेशन वाली बात हो गई। तो ये समस्याएँ आपके you know algorithm में नहीं होनी चाहिए। फिर तीसरी बात फाइनाइटनेस, कि एक नियमित उसकी, ऐसा नहीं है कि आपने प्रोग्राम स्टार्ट स्टार्ट किया और वो एंड he नहीं हो रहा। एक फाइनाइट नंबर ऑफ स्टेप्स में ही आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको निकालने का प्रयास करना चाहिए, उसे ही हम एक अच्छा algorithm बोलते हैं। उदाहरण के तौर पे एक algorithm, देखिए किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के कई तरीके हो सकते हैं, कई algorithm हो सकते हैं। अब आपने एक प्रॉब्लम नंबर वन है, इसको सॉल्व करने के लिए दो algorithm बनाए, ए वन और ए टू। अब ए वन में है पाँच स्टेप्स और ए टू में है सात स्टेप, तो जाहिर सी बात है आप पाँच वाले स्टेप्स को प्रेफरेंस दोगे क्योंकि उसमें रिसोर्सेज समय सारी चीजें कम लगेंगी। तो ये बात फाइनाइटनेस की है। फिर आप algorithm बना रहे हैं तो वहाँ पर इनपुट और आउटपुट का तो स्कोप होना ही चाहिए। आप जानते हैं कंप्यूटर का कोई भी प्रोग्राम है, तीन स्टेप्स हैं, इनपुट प्रोसेस आउटपुट, तो वो इनपुट ही नहीं होगा तो आउटपुट कहाँ से आएगा। तो ये बात भी इसमें लागू होती है। तो these are the characteristics of algorithm. अब यहाँ पर आने के बाद में बात आ रही है कि जब आप algorithm बनाए तो आपको कौन सी बातों का ध्यान रखना है। पहली बात तो ये कि आप याद रखो कंप्यूटर सिस्टम का प्रोसेस क्या, आईपीओ साइकिल, तो इनपुट देन प्रोसेस और तीसरा हो गया मेरा आउटपुट। तो इसका मतलब आपका algorithm में इनपुट का स्कोप होना चाहिए, फिर प्रोसेस करने के सही स्टेप्स लिखने होने चाहिए और आउटपुट का भी स्कोप उसमें होना चाहिए। तो input to be taken from the user, आपका प्रयास यही रहेगा, आप पहले से तो इनपुट फिक्स नहीं कर सकते, आपके कंप्यूटर का प्रोग्राम चल रहा है मतलब कोई भी यूजर जब एग्जीक्यूट करेगा उस प्रोग्राम को तो वो इनपुट करेगा ड्यूरिंग रन टाइम, वो प्रोसेस होगा, फिर उसकी बेसिस पे आपको रिजल्ट प्राप्त होता है। और प्रोसेस के लिए भी सही तरीके से आपको क्या लिखने हैं, स्टेटमेंट्स। तो ये तीन बातों को ध्यान रखें जब भी कोई एक algorithm आप बनाते हैं। अब algorithm क्या है ये तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। algorithm का एक सैंपल आपको बताया नेचुरल लैंग्वेज में इस्तेमाल करके, लेकिन algorithm को आप दो तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, एक जिसे हम जानते हैं फ्लो चार्ट के नाम से और एक जिसे हम जानते हैं सूडो कोड के नाम से। फ्लो चार्ट मतलब ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ algorithm, जहां पे डायग्राम्स का प्रयोग करते हुए हम algorithm का निर्माण करते हैं। दूसरा, इंग्लिश के जैसे ही लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हुए या इंग्लिश भाषा का ही प्रयोग करते हुए हम एक सेट ऑफ कोड लिखते हैं, जैसा मैंने आपको इस एग्जाम्पल में बताया। अब मैं वापस से उसे अपनी स्क्रीन पे दिखा देता हूं यहां पर। तो ये आइडियली पूरी तरह से तो सूडो कोड नहीं है, लेकिन कुछ ऐसा ही सूडो कोड में भी आप करते हैं, वो थोड़ा सा और ज्यादा क्या हो जाता है, प्रिसाइज हो जाता है और आपको ज्यादा डिटेल में you know आपके algorithm के स्टेप्स को लिखने की जरूरत नहीं पड़ती। तो सूडो कोड जो होता है वो डिस्क्रिप्शन जो रहता है, इंस्ट्रक्शंस बहुत ही you know उसके उसमें भी वर्ड्स बने हुए हैं इंग्लिश के, जिनकी एक मीनिंग होती है जिसको देख के आप तुरंत समझ पाते हैं। तो या तो आप सूडो कोड का इस्तेमाल कर लीजिए या फ्लो चार्ट का आप इस्तेमाल कर लीजिए, दोनों के ही द्वारा आप algorithm का निर्माण कर सकते हैं, algorithm को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब फ्लो चार्ट क्या है और सूडो कोड क्या है, इसको आने वाले सेशन में हम कंटिन्यू करेंगे। आज के सेशन का मकसद था algorithm क्या है, algorithm की जरूरत क्यों है, algorithm बनाते समय आपको किन बातों का ध्यान रखना है और algorithm कैसे लिखा जाता है। तो ये मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा। तो आज के सेशन पे यहीं तक, अगले सेशन में फिर फर्दर हम कंटिन्यू करेंगे flow chart and pseudo code को। तब तक चैनल पे बने रहिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करिएगा और आप अपने ही जैसे बाकी अपने दोस्तों को भी कहिए ज्वाइन करें हमारे सेशन को, हमारे चैनल को, हमारी क्लासेस को, सो that ज्यादा से ज्यादा लोग इसका फायदा उठा सकें। Thank you for watching this video. बाकी की जानकारी के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन को आप जरूर चेक करिएगा।